NDA National Defence Academy Khadakwasla Pune, एक सपना उन बच्चों के लिए जो बच्चे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हैं एज एन ऑफिसर। जब भी अक्सर बच्चे ऑफलाइन क्लासेस के लिए इंक्वायरी के लिए मेरे पास आते हैं और ऑफिस में जब मैं उनसे पूछता हूँ why do you want to join NDA, तो अक्सर आंसर आता है want to serve my nation. But there are lots of ways to which you can serve your nation. मेरा भी आंसर यही रहता है, ओके। और बहुत सारे आंसर्स मिलते हैं कि मैं सर्व नेशन को सर्व करना चाहता हूँ, एक रेपुटेड जॉब है, बहुत रेस्पेक्ट मिलती है इसमें, that's good, exactly most respectful job और बहुत ही रेपुटेड जॉब है और इससे अच्छी रेपुटेशन आपको किसी भी जॉब में नहीं मिलती है, राइट। बट एट लास्ट एक जो लास्ट मोटिवेशन होता है, जो नीडेड थिंग होती है, वो होती है सैलरी। ये भी बहुत बड़ी चीज़ है कि सैलरी क्या मिलती है। जब मैं NDA क्वालिफाई कर लूँगा, NDA की ट्रेनिंग के बाद जब मैं फर्स्ट टाइम कमीशन ऑफिसर बनूंगा, तब मैं तब मेरी सैलरी क्या होगी, ठीक है, लेफ्टिनेंट की सैलरी क्या होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये जानना ज़रूरी है, राइट। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में जो ऑफिसर्स होते हैं उनकी सैलरी क्या होती है, ठीक है। और जब आप NDA में सिलेक्ट होकर जाते हैं, NDA में सिलेक्ट होने के बाद ट्रेनिंग पीरियड में आपको सैलरी मिलना स्टार्ट हो जाती है, जो कि आपको ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद एक साथ मिलती है, राइट। चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे क्या वर्क करता है, ओके। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप, जो सैलरी मिलेगी जब आप NDA में ट्रेनिंग पीरियड में होंगे तो आपको स्टाइपेंड मिलेगी। Stipend during the training of the candidates in IMA, ये मिलेगी आपको 56,100, राइट। इसके बाद जैसे ही आप कमीशन होंगे, लेफ्टिनेंट बनेंगे, ठीक है, तो लेफ्टिनेंट बनेंगे तो आपकी जो सैलरी होगी वो होगी fifteen fifty six thousand one hundred to one lakh seventy seven thousand five hundred. ये एक रेंज दे रखी है। रेंज क्यों दे रखी है? क्योंकि कई सारे अलाउंसेस होते हैं और भी कई सारी चीज़ें होती जहाँ से आप आ, आपके जो मंथली सैलरी है वो और भी बढ़ जाती है, ठीक है। वहीं पे कैप्टन की सैलरी की अगर मैं बात करूं, जो आपका प्रमोशन होता है, प्रमोशन होता है लेफ्टिनेंट से कैप्टन, कैप्टन से मेजर, मेजर से लेफ्टिनेंट कर्नल, इसी तरीके से पूरी रैंकिंग चलती है, राइट। कैप्टन की जो सैलरी होती है वो होती है sixty one thousand three hundred to one lakh ninety three thousand nine hundred.
अलग अलग हाई एल्टीट्यूड पे जब कोई भी ऑफिसर जाता है तो उसको हाई एल्टीट्यूड का अलाउंस मिलता है, ठीक है। तो कई सारे अलाउंसेस मिलते हैं। अगर एक लेफ्टिनेंट सारे अलाउंस लेता है तो उसको मैक्सिमम सैलरी इतनी मिल सकती है, दैट इज़, ठीक है। कैप्टन को इतनी मैक्सिमम मिल सकती है, राइट। तो एक रेंज है, हालांकि हर किसी को नहीं मिलती है। मेजर की बात करूं अगर मैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं आप 69,400 जो कि एक मिनिमम है, इससे कम तो मिलनी ही नहीं है, ठीक है, इससे ऊपर ही रहेगी। और 2,07,200 तक पहुंच सकती है, इट मीन्स उसके बीच में रहेगी सारे अलाउंसेस वगैरह मिला के, तो इसमें इससे ऊपर ही रहती है। लेफ्टिनेंट कर्नल की जो सैलरी होगी वो 1,21,200 लेकर 2,12,400। कर्नल की salary 1,30,600 to 2,15,900, right. Brigadier की जो सैलरी होगी वो होगी 1,39,000 to 2,17,600। Major general 1,44,200 to 2,18,200। वहीं पर लेफ्टिनेंट जनरल की जो सैलरी रहेगी वो 1,82,200 टू ये 2,24,100, ओके। उसके बाद आ जाते हैं हायर रैंक में, ठीक है। हायर रैंक में जो सैलरी रहती है, ठीक है, जो जनरल की सैलरी रहती है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की सैलरी रहती है, ठीक है, तो वो क्या होती है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये होती है बेटा 2,05,400 से लेके 2,24,400। वहीं पे ओके, ठीक है, ये जो बाकी की सैलरी होती है ये फिक्स्ड होती है, जैसे chief of army staff, chief of army staff या आर्मी की जो हायर रैंक की जो जो ऑफिसर्स रहते हैं उनकी सैलरी फिक्स्ड रहती है, जो कि 2,25,000, और यहाँ पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की 2,50,000 रुपये सैलरी उनकी आनी ही आनी है, ठीक है। तो इसमें कोई भी इनकी जो सैलरी है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की वो फिक्स रहती है, ठीक है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी कि क्या सैलरी पैकेज रहता है। और अलाउंसेस पे एक मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि किस तरीके से आपको आ, जो भी वहाँ पे ऑफिसर्स होते हैं तो उनको कैसे अलाउंसेस मिलते हैं, ठीक है। आई होप ये सारी चीज़ें आपने पढ़ ली होंगी, आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। एक मोटी मोटिवेशन होता है, जब भी आप कोई भी वर्क करते हैं तो रिटर्न में कुछ ना कुछ मिलना चाहिए, ठीक है। और सैलरी, हालांकि पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, लेकिन पैसे के बिना कोई आप कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, राइट। खाने के लिए आपको पैसा चाहिए, बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसा चाहिए। हर एक स्टेप जब भी आप घर से बाहर निकलेंगे या घर पे भी रहेंगे तो बेटा इलेक्ट्रिसिटी बिल, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो और एक जो बेनिफिट रहता है इंडियन आर्म फोर्सेस में वो यह है कि आपका रहना, खाना पीना, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सारी चीज़ें आपको पता ही नहीं चलेंगी, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सेविंग आप बहुत कर सकते हो, आप इजीली आपकी लोनिंग की जो प्रोसेस होता है वो हो जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, but most important thing, how to get selection. आपको सिलेक्ट कैसे होना है और उसके लिए क्या-क्या पढ़ना है वो आप Target Defence Academy के यूट्यूब चैनल से जुड़ के पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरीके से और भी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। और बेटा ऑफलाइन कोर्सेज हमारे जो हैं वो चल रहे हैं Target Defence Academy के कैंपस में, TDA Campus, और वहीं पे सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं, रहना, खाना पीना, पढ़ाई लिखाई, सारी फैसिलिटीज़ के साथ हम लोग बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं बच्चों के लिए। ओके, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए जय हिंद।